तो इसको दुबार लेखा आ जाएगा x² प्लस 4y² प्लस z² और यहाँ आ जाएगा 4 प्लस 1 बाई 4 प्लस 9 इस ग्रेट दन इक्वेस टू यह तो वही आ जाएगा जो question में दे रखा है क्योंकि उसको देखके तो बनाएगे 2x प्लस y प्लस 3z का होले स्कूर ठीक है यहाँ x² प्लस 4y² प्लस z² इन्टू यह हो जाएगा 9 चार कितना हो गया 13 इन्टू 4 कितना हो जाएगा 52 प्लस 1 कितना हो गया 53 by 4 is greater than equals to question में इसका value कितना दे रखा है यह 20 दे रखा है तो इसकी जगा 20 रख दिया यह हो गया 20 का square तो यहाँ से रखा है x² plus 4y² plus z² is greater than equals to इस constant को दर ले गए तो 4 upon 53 इन्टू 20 स्कूर कितना होता है 400 तो यह हो गया 1600 upon 53 मतलब x² plus 4y² plus z² इसका value 1600 upon 53 के या तो बराबर होगा या उससे बढ़ा होगा इससे छोटा नहीं हो सकता तो उसका होना गया minimum possible value कितना हो गया यह ही आ गया तो this implies x² plus 4y² plus z² इसका minimum possible value कितना हो गया 1600 upon 53 इससे छोटा नहीं हो सकता given constraint को satisfy करते हुए जो value है मतलब यह भी constraint है कि x y z ऐसा नहीं है आख़ों करे कुछ भी उठा ले ऐसा उठाना है कि यह relation satisfy भी होना चाहिए तो यह relation satisfy हो उसके लिए जो x y z का value आएगा उसके लिए यह expression कभी भी इससे बड़ा इससे छोटा नहीं हो सकता कम से कम इतना value आएगा अब अगर हम यह पूछा है कि यह जो value आया है यह x y z का कोई ना कोई value रखके तो आया ही होगा ना अगर मैं पूछो कि वह value क्या है तो उसका मतलब कहा कि यह equality कभ होल्ड कर रहे जब यह equality है ठीक है तो for minimum value यह ठीक है minimum value कभ आएगा for minimum value equality should hold should hold यह ठीक है for which equality hold करने के लिए हमने क्या अब रहा था कि जो corresponding numbers है उनका ratio ब्राबर होना चाहिए मतलब a1 upon b1 should be a2 upon b2 should be a3 upon b3 ठीक है तो यहाँ पर a1 a2 a3 का काम कौन कर रहा था वो यह कर रहा था x 2y और z तो numerator में तो हो गया x upon 2y upon z upon यह तो a1 a2 a3 का काम कर रहा था बीवन b2 b3 का काम कौन कर रहा था यहां से 2 half and 3 यही करस्पांडिंग है a1 के corresponding B1, A2 corresponding B2, 2 half and 3, तो यहां गया 2, यहां पर आ गया half, यहां गया 3, यह तीनों बराबर होने चाहिए, तो चलो यह तीनों तो आपने से बराबर होने चाहिए, बट किसके बराबर होने चाहिए, मिनको तो value x, y, z की चाहिए, तो हमने माल लिया, कि यह तीनों lambda के बराबर होने से ठीक है X Y Z की value निकालना चाहते है तो यहां से X कितना आ गया 2 lambda ठीक है Y कितना आ गया lambda by 4 और Z कितना आ गया 3 lambda अगर lambda निकल आएगा तो X Y Z निकल आएगा ठीक है तो अब lambda निकालने के लिए हमने क्या किया question में यह जो constraint दिरका इसी को use किया 2 X plus Y plus 3 Z 20 होना चाहिए ठीक है क्या है constraint 2 X plus 2 X plus 3 Y था या Y था 2 X plus Y plus 3 Z है 2 X plus Y plus 3 Z यह 20 होना चाहिए इसमें यह value substitute कर लिया तो यहां देगा 4 lambda plus lambda by 4 plus 9 lambda बराबर 20 तो left hand side पर तो वापस वह या जाएगा 53 by 4 lambda बराबर 20 which implies lambda is equal to कितना होना चाहिए 80 upon 53 lambda आ गया तो अब यहां से X Y Z बता सकते हैं तो X कितना होना चाहिए corresponding 2 lambda मतला 160 upon 53 यह X का value होना चाहिए Y का value कितना होना चाहिए lambda by 4 Y कितना होना चाहिए lambda by 4 which is equal to lambda कितना है 80 तो कितना हो गया है 20 upon 53 यह Y का value होना चाहिए और Z कितना होना चाहिए 3 lambda तो which is 3 into 80 by 53 तो 240 upon 53 तो यह X Y Z की values होनी चाहिए जिसके corresponding जो given expression है उसकी minimum value आईगी and minimum value यह आईगी तो यहाँ पर X Y Z की जो भी value निकलके आईगी वो रखके देखो तो भी यह satisfied जाएगी इनके इलावा कोई भी X Y Z लो गए तो जो value आएगा इस expression का यह ठीक है वो इससे जाद ही आएगा ठीक है यह तो चलो minimum value की बात होगी maximum value पूछा जाया तब तो क्या होता maximum value वापस हम observation से बता सकते कैसे इस बार तो उसने positive negative तो कुछ बोला ही नहीं है उसने तो बस यह बोला है कि यह तीनों मिलके 20 हो जाना चाहिए ठीक है तो हमने ऐसे किया कि Y की value 20 ले लिया ठीक है X की value बहुत बड़ा positive नमबर ले लिया माल लिया एक लाख ले लिया तो यह 2 लाख हो गया और Z को एस negative नमबर ले लिया ताकि यह 2 लाख cancel हो जाए तो Z को ले लिया minus 2 लाख बटे 3 तो उससे क्या होगा कि यह और यह cancel हो जाएगा और Y को अगर 20 लिख लिया तो यह equation valid तो X का value हमने क्या बोला माल लिया एक लाख ले लिया Y का value ले लिया minus 2 लाख बटे 3 ठीक है और sorry Z का value और Y का value कितना होगा है 20 यह जो 3 value आया उनको यहां रखा तो दिख रहा है बहुत बड़ा नमबर आ जाएगा ठीक है यह तो मैंने for example बोला अब मैंने Y का value 20 रखा X का value एक करोड कर दिया कर सकते हैं तो Z का value कितना हो जाएगा minus 2 करोड बटे 3 अब यह value उठाके रखा उस expression में जिसका maximum value चाहिए इसका तो और भी बड़ा value आ जाएगा बहुत-बहुत-बड़ा value आ जाएगा अब समझ में आ गया हो कि हम क्या कर रहें अब क्या करेंगे इसका आ गया हम X का और बड़ा negative value रखा तो वो जो expression है वो और बड़ा हो जाएगा कहने का मतलब कहा है कि उस expression को जितना बड़ा value निगालना चाहिए आ जाएगा उसका इंफानेट की तरफ ले जाना चाहिए तो आ जाएगा यहां पर X का value उन्हें बहुत negative रख दिया माइनेस पचास लाग करोड रख दिया तो Z का value positive में बहुत बड़ा आ जाएगा ठीक है उनको जब ऊपर यहां पर substitute किया तो square square किया तो पागल हो जाएगे बहुत-बड़ा value आजाएगा मालब कहने का मतलब effectively यह है कि बड़ा value तो हम जितना चाहिए निकाल सकते हैं बट minimum value यह रहेगा 1600 upon 350 मालब 1600 upon 53 तो अगर तुम्हें range range समझ में आता है तो x square 4y square z square तो हम यह भी बोल सकते हैं कि range of x square प्लस फिर मैं बूल गया 4y square प्लस z square 4y square प्लस z square कितना हो जाएगा minimum value तो आ रहा था 1600 बटे 53 यही था शायद और जो maximum value है वो हमने बुलाएगा does not exist है वो तो हम infinite की तरफ ले जा सकते हैं तो यहां से लेकर infinity यह range हो गया इसका अगर range समझ में आता है if you are in 11th और range समझ में नहीं आता तो तुम सुनो ही मत कि हमने क्या बोला वो आगे 12th में समझ में आ जाएगा बट यहां तक तो समझ में आना चाहिए ठीक है I hope this should be clear